जै स्री कृष्णा आईए सुनते हैं पूरिमा की ब्रत कथा द्वापर्यू में एक समय की बात है कि यसोधा जी ने कृष्ण से कहा हे कृष्ण तुम सारे संसार के उत्पन करता पोशक तथा उसकी संहार करता हो आज कोई ऐसा ब्रत मुझ से कहो जिसके करने से मृत्य लोक में इस्त्रियों को बिध्वा होने का भय न रहे तथा यह ब्रत सभी मनुश्यों की मनो कामनाएं पूर करने वाला हो श्री कृष्ण कहने लगे हे माता तुमने अती सुन्दर प्रस्ण किया है मैं तुमसे ऐसे ही ब्रत का सविस्तार कहता हूँ शवभाग की प्राप्ती के लिए इस्त्रियों को 32 पुरमाश्यों का ब्रत करना चाहिए इस ब्रत के करने से इस्त्रियों को शवभाग संपत्ती मिलती है यह ब्रत अचरसव भाग्य देने वाला इवं भगमान सीव के प्रती मनुष्य मात्र की भक्ती को बढ़ाने वाला है यह सोधा जी कहने लगी हे कृष्ण शर्व प्रथम इस ब्रत को मृत्ति लोक में किसने किया था इसके विशे में बिस्तार पुरुव मुझसे कहो स्री कृष्ण जी कहने लगे की इस भुमंडल पर एक अतियंद प्रसिध राजा चंद्रहास से पालिद अनेक ब्रकार के रतनों से परिपूर कातिका नाम की एक नगरी थी वहाँ पर धनिश्वर नाम का एक ब्रामर था और उसकी इस्त्री अतिसुसीला रूपवती थी दोनों ही उस नगरी में बड़ी प्रेम की साथ रहते थे घर में धन धान्यादी की कमी नहीं थी उनको एक बड़ा दुख था की उनकी कोई संतान नहीं थी इस दुख से वह अतियंत दुखी रहते थे एक समय बड़ा तपस्वी योगी उस नगरी में आया वह योगी उस ब्रामर की घर को छोड़कर अन्य सब घरों से भिच्छा लाकर भोजन किया करता था, रूपवती से वह भिच्छा नहीं लिया करता था, उस योगी ने एक दिन रूपवती से भिच्छा न लेकर, किसी अन्य घर से भिच्छा लेकर, गंगा किनारे जाकर भिच चान को प्रेम पुर्वग खा रहा था कि धनेश्वर ने योगी का यह सब कार्य किसी प्रकार से देख लिया। अपनी भिच्छा के अनादर से दुखी होकर धनेश्वर योगी से बोला महात्मन आप सब घरों से भिच्छा लेते हैं। परन्तु मेरे घर की भिच्छा कभी भी नहीं लेते इसका कारण क्या है। योगी ने कहा कि निसंतान के घर की भी पतितों के अन के तुल्य होती है। और जो पतितों का अन खाता है वह भी पतित हो जाता है। चुकि तुम निह संतान हो अतह पतित हो जाने के भय से मैं तुम्हारे घर की भिच्छा नहीं लेता हूँ धनिश्वर यह बात सुनकर अपने मन में बहुत दुखी हुआ और हाथ जोड़कर योगी के पैरों पर गिर पड़ा तथा आर्थ भाव से कहने लगा यह महाराज यदि ऐसा है तो आप मुझे को पुत्र प्राप्ति का उपाय बताईए आप सरवग्य हैं मुझे पर अवश्य ही यह कृपा कीजिए धन की मेरे घर में कोई कमी नहीं है परन्तु मैं पुत्र न होने के कारण अतियंत दुखी हूँ आप मेरे इस दुख का हरड कर आप सामर्थ यवान है यह सुनकर योगी कहने लगे हे ब्रामहर तुम चंडी की अराधना करो घर आकर उसने अपने इस्त्री से सब ब्रतांद कहा और श्वयम तब के निमित बन में चला गया बन में जाकर उसने चंडी की उपासना की और उपवास किया चंडी ने सोलह वें दिन उसको श्वप्न में दर्शन दिया और कहा ये धानेश्वत जा तेरा पुत्र होगा परंतु वह सोलह वर्ष की आयू में ही मृत्तिव को प्राप्थ हो जाएगा यदि तुम दोनों इस्त्री पुरूस 32 पुरुमासियों का ब्रत विधी पुरुवक करोगे तो वह दिरगायू होगा जितनी तुम्हारी सामर्थ्य हो आटी के दिये बनाकर सिवजी की अराधना करो परंतु पुरुमासी को 32 दिये जलाने चाहिए प्रातह काल होने पर इस स्थान के समीफी तुम्हें ये काम का ब्रिछ दिखाई देगा उस पर तुम चड़कर एक फल तोड़कर सिग्र अपने घर चले जाना अपनी इस्त्री से सब ब्रितांत कहना रितु एस्नान के पश्चात वह स्वच्छो कर श्री संकर जी का ध्यान करके उस फल को खा लेगी तब संकर भगमान की क्रिपासे उसको गर्भ हो जाएगा जब वह ब्रामहड प्रातहकाल उठा तो उसने उस अस्थान के पास ही एक आम का ब्रिच देखा जिस पर एक अतियंत सुन्दर आम का फल लगा हुआ था उस ब्रामहण ने उस आम के बृच पर चढ़कर उस फल को तोड़ने का प्रियत्न किया, परंतु ब्रिच पर कई भार प्रियत्न करने पर भी वह न चढ़ पाया, तब तो उस ब्रामहण को बहुत चिंता हुई और बिग्ण विनासक स्री गरेश जी के बन्ना करने लगा ये दयानिधे अपने भक्तों के विगनों का नास करके, उनके मंगल कार्य को करने वाले, दुष्टों का नास करने वाले, रिधी सिधी के देने वाले, आप मुझ पर कृपा करके, इतना बलदे कि मैं अपने मनुरत को पोड़ कर सकूं। इस प्रकार गरेश जी की प्राहतना करने पर उनकी क्रिपा से धनिश्वर ब्रिच पर चड़ गया और उसने एकति सुन्दर आम का फल देखा। उसने विचार किया कि जो बरदान से फल मिला था वह यह है और कोई फल दिखाई नहीं देता। उस धनिश्वर ने जल्दी से उस फल को तोड़कर अपनी इस्त्री को ला कर दिया और उसकी इस्त्री ने अपने पती के कतना अंसार उस फल को खा लिया और वह गर्वती हो गई देवी जी की असीम क्रिपा से उसे एक अतियंत सुन्दर पुत्र उत्पन हुआ जिसका नाम उन्होंने देवी दास रखा माता पिता के हर्ष और सोक के साथ वह बालक सुक्लपच्च के चन्रमा की भाती अपने पिता के घर में बढ़ने लगा भवानी की क्रिपा से वह बालक बहुत ही सुन्दर शुशील और विद्या पढ़ने में ही निपूर हो गया दुरगा जी की आग्या अनुसार उसकी माता ने बतिस पुड़माशियों का बरत रखना प्रारम्व कर दिया था जिससे उसका पुत्र बड़ी आयू वाला हो जायर सोलहवामस लगते ही देविदास के माता पिता को बड़ी चिंता हो गई की कही उनके पुत्र की इसवस मृत्यू नहो जायर इसलिए उन्होंने अपने मन में विचार किया की यदि यह दुरगटना उनके सामने हो गई तो वे कैसे सहन कर सकेंगे परंतु उन्होंने देविदास के मामा को बुलाया और कहा की हमारी इच्छा है की देविदास एक वर्ष तक कासी में जाकर बिद्याध्यन करे और उसको अकेला भी नहीं छोड़ना चाहिए इसलिए साथ में तुम चले जाओ और एक वर्ष के पस्चाहत इसको वापस लवटा लान्या सप्रबंध करके उसके माता पिता ने कासी जाने के लिए देविदास को एक घोड़ी पर बैठा कर उसके मामा को उसके साथ कर दिया किन्तु यह बात उसके मामा या किसी और से नहीं कही धनेश्वर ने सापतनी अपने पुत्र की मंगल कामना तथा दिरगायू के लिए भगवती दुरगा की अराधना और पुड़मासियों का ब्रत करना आरंभ कर दिया इस प्रकार बराबर बत्तिस पुड़मासी का ब्रत पूरा किया। कुछ समय पस्चार एक दिन वह दोनों मामा और भांजा मार्ग में रात्र विताने के लिए किसी ग्राम में ठहरे हुए थे। उस दित उस गाव में एक ब्रामहर की अतियंत सुन्दरी, सुसीला, विदुसी और गुर्वती कन्या का विबाह होने वाला था। जिस धर्म साला के अंदर बर और उसकी बारात ठहरी हुई थी। उसी धर्म साला में देवी दास और उसके मामा भी ठहरे हुए थे। संयोग बस कन्या को तेल आदी चठा कर मंडफ आदी का कृत्य किया गया तो लगन के समय बर को धनुरवात हो गया परन्तु बर के पिता ने अपने कुटुम्बियों से परामस करके निश्चे किया कि यह देवी दास मेरे पुत्र जैसा ही सुन्दर है। और बाद में विवाह के अन्यकारिय में मिरे लड़के के साथ हो जाएंगे। ऐसा सोचकर देवी दास के मामा से जाकर बोला कि तुम थोड़ी देर के लिए अपने भांजे को हमें दे दो जिससे विवाह के लगन का समय कृत्य सुचारू रूप से हो सके। तब उसका मामा कहने लगा कि जो कुछ भी मधू पर कादी कन्यादान के समय बर को मिले वह सब हमें दे दिया जाए तो मेरा भांजा इस बारात का दुलहा बन जाएगा। यह बात बर के पिता ने स्विकार कर ली और उसने अपना भांजा बर बनने को भेज दिया। उसके साथ सब विवाकार्य रात्री में बिधी पुर्वक संपन्ध हो गया। पत्नी के साथ वो भोजन न कर सका। और अपने मन में सोचने लगा की न जाने यह कैसी इस्त्री होगी वह एकांत में। इसी सोच में गरम निश्वास छोड़ने लगा तथा उसकी आखों में आसू भी आ गए। तब बधु ने पूछा की क्या बात है। आप इतने उदासिन वह दुखी क्यों है। तब उसने सब बाते जो बर के पिता वह उसके मामा में हुई थी उसको बतला दी। तब कन्या कहने लगी कि यह ब्रह्म विभाग के विप्रीत हो कैसे सकता है। देव, ब्रामहर और अगनी की सामने मैंने आपको ही अपना पती बनाया है। इसलिए आप ही मेरे पती हैं। मैं आपकी ही पतनी रहूंगी किसी अन्य की कदापी नहीं। तब देवी दास ने कहा ऐसा मत करिये। किमकी मेरी आयू बहुत थोड़ी है। मेरे मने के पश्चाद आपकी क्या गती होगी। इन बातों को अच्छी तरह विचार लो परंतु वह द्रिट विचार वाली थी। बोली कि जो आपकी गती होगी वही मेरी गती होगी। हे स्वामी आप उठिये और भोजन करिये। आप निश्चे ही भूखे होंगे। इसके बाद देवी दास और उसकी पत्नी दोनों ने भोजन किया। तथा सेश रात्रिवे सोते रहे। प्रात्रकार देवी दास ने अपनी पत्नी को तीन नगों से जड़ी हुई एक उठी दी, एक रुमाल दिया और बोला हे प्रिये इसे लो और संकेत समझ कर इस्थिर चित्थ हो जाओ. मेरा मरड और जीवन जानने के लिए एक पुष्प बाठका बनालो, उसमें सुगंधित वाली एक नौमलिका लगालो, उसको प्रती दिन जल से सीचा करो और आनंद के साथ खेलो कूदो तथा उच्षव मनाओ. जिस समय जिस दिन मेरा प्रारान्थ होगा एक फूल सुख जाएंगे और जब ये फिर हरे हो जाएं तो जान लेना की मैं जीवीत हूँ. यह बात निश्चय करके समझ लेना इसमें कोई संसय नहीं है. यह समझा कर वह चला गया प्रातह काल होते ही वहाँ पर गाजे बाजे बजने लगे और जिस समय बिवाह के कार्य समाप्त करने के लिए बर तथा सब बाराती मंडप में आये तो कन्या नेबर को भली प्रकार से देख कर अपने पितासी कहा कि यह मेरा पती नहीं है. मेरा पती वही है जिसके साथ रात्री में मेरा पारी ग्रहर हुआ था. इसके साथ मेरा विवाह नहीं हुआ है. यदि यह वही है तो बताए कि मैंने इसको क्या दिया मधुपर्ग और कन्यादान के समय जो मैंने भूश रात दिये थे उन्हें दिखाए. तथा रात में मैंने क्या गुप्त बाते कही थी. वह सब सुनाएं. पिता ने उसके कथना अनुसार बर को बुलवाया. कन्या की यह सब बाते सुनकर वह कहने लगा कि मैं कुछ नहीं जानता. इसके पस्चार लज्जित होकर वह अपना सामुह लेकर चला गया. और सारी बारात भी अपमानित होकर वहां से लवट गई. भगवान श्री कृष्ण बोले हे माता इस प्रकार देवी दास कासी बिद्याधन के लिए चला गया. जब कुछ समय बीथ गया तो काल से प्रेरित होकर एक सर्प रात्री के समय उसको दसने के लिए वहां पर आया. उस बिश्दर के प्रभाव से उसके सयन का अस्थान चारोर से बिश की ज्वाला से बिशैला हो गया. परंतु ब्रत राज के प्रभाव से उसको काटने न पाया. क्योंकि पहले ही की भाती उसकी माता ने 32 पूड मा का ब्रत पूड कर लिया था. इसके बाद मध्यान के समय श्वयम काल वहां पर आया. और उसके सरीर से उसके प्राडों को निकालने का प्रियत्न करने लगा. जिससे वह मूर्शित होकर पृतिभी पर गिर पड़ा. भगवान की किरपा से उसी समय पार्वती जी के साथ श्री संकर जी वहां पर आ गये. उसको मूर्शित दसा में देखकर पार्वती जी ने ब्रत के प्रभाव से काल को भी पीछे हटना पड़ा और देवीदास स्वस्त होकर बैठ गया उधर उसकी इस्त्री उसके काल की प्रतिच्छा किया करती थी जब उसने देखा कि उस पुस्प बाटका में पत्र पुस्प कुछ भी नहीं रहे तो उसको अतियंत आश्यर हुआ और जब वह वैसे ही हरी भरी हो गई तो वह जान गई कि वह जिवीत हो गए हैं यह देखकर वह बहुत प्रसंद हो गई और अपने पिता से कहने लगी कि पिता जी मेरे पती जिवीत हैं आप उनको ढूड़िये जब सुलहमा वर्ष ब्यतीत हो गया तो देवीदास भी अपने मामा के साथ कासी से चल दिया इधर उसे स्वसूर उसको ढूड़ने के लिए अपने घर से जाने वाले ही थे कि वह दोनों मामा भांजे वहां पर आ गए उसको आया देखकर उसका स्वसूर बड़ी प्रसंता के साथ अपने घर में ले आया उस समय नगर के निवासी भी वहां इकठे हो गए और सबने निश्चे किया कि अव अश्य ही इसी बालक के साथ इस कन्या का विवा हुआ था उस बालक को जब कन्या ने देखा तो पहचान लिया और कहा कि यह तो वही है जो संकीत करके गया था तदूपरान सभी कहने लगे कि भराफ हुआ जो यह आ गया और सब नगरवासियों ने आनन्द मनाया कुछ दिन बाद देवीदास अपनी पत्नी और मामा के साथ अपने ससुर के घर से बहुत सा उपहरा दिले कर अपने घर के लिए प्रस्थान किया जब वह अपने गाउं के निकटा आ गया तो कई लोगों ने उसको देख कर उसके माता पिता को पहले ही जाकर खबर दे दी क तुम्हारा पुत्र देवीदास अपनी पत्नी और मामा के सहित आहा रहा है ऐसा समाचार सुनकर पहले तो उन्हें विश्वास ही नहीं हुआ किन्तु जब और लोगों ने भी आकर उनकी बात का समर्थन किया तो उनको बड़ा आश्यर्य हुआ लेकिन थोड़ी दिर में द सिर रखकर प्रडाम किया और उसकी पत्नी ने अपने सास सुर के चरडों को असपर्स किया तो माता पिता ने अपने पुत्र और पुत्र बधु को अपने हिर्दय से लगा लिया और दोनों की आखों में प्रेमास्त्रू बह चले अपने पुत्र और पुत्र बधु के आने की खुसी में धनेश्वर ने बड़ा भारी उत्सव किया और ब्राम्रों को भी बहुत सी दान दचिरा देकर प्रसंद किया श्री कृष्ण जी कहने लगे कि इस प्रका धनेश्वर 32 पूरिमाओं के ब्रत के प्रभाव से पुत्रवान हो गया जो भी इस्त्रियां इस ब्रत को करती हैं वे जन्न जन्मांतर के वैधव्य का दुख नहीं भोगती और सदैव शवभाग्यवती रहती हैं यह मेरा बचन है इसमें कोई संदेह नहीं यह ब्रत पुत्र पवत्रों को देने वाला तथा संपूर मनुकामनाओं को पूर करने वाला है 32 पूरिमाओं के ब्रत करने से ब्रती की सब इच्छाएं भगवान सिव जी की कृपा से पूर होती है